गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 16 अक्टूबर और आज 16 अक्टूबर से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे के सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो, हर एक क्वेश्चन को मैं आपको पूरे डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा। सो, आपसे रिक्वेस्ट है कि पूरे पेशेंस के साथ वीडियो में एंड तक बने रहिएगा एंड I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप एक गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या करना चाह रहे हो तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाला है। सो आइए अब बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि कल हमने पढ़ा था, अब्दुल लतीफ़ रशीद इराक के नए राष्ट्रपति बने। अमेरिका के अटलांटिक शहर में महात्मा गांधी के जीवन और संदेश को समर्पित एक संग्रहालय खोला गया है। गृह मंत्री अमित शाह द्वारा बिहार के सारण जिले में सिताबदियारा में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की 14 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया। महेंद्र सिंह धोनी तमिलनाडु के होसुर में धोनी ग्लोबल स्कूल में सुपर किंग एकेडमी का उद्घाटन किया। हाल ही में W W F World Wide Fund for Nature ने लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट 2022 जारी किया है। हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा किसानों की मदद के लिए हिमकेड H I M C A D योजना शुरू की गई है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा आई I T Guwahati में परम कामरूप सुपर कंप्यूटर सुविधा का उद्घाटन किया गया। चलिए देखते हैं अब आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, TRAI TRAI telecom regulatory authority of India की एक रिपोर्ट के अनुसार किस कंपनी का औसत फोर जी डाउनलोड रफ्तार सबसे अधिक होने पर पहले स्थान पर है? तो याद रखना जियो। औसतन जियो की जो स्पीड है 19.1 एमबीपीएस डाउनलोड स्पीड के साथ ट्राई की रिपोर्ट के अनुसार जियो पहले स्थान पे है। ठीक है, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, भारतीय नौसेना द्वारा कहां पर आ, तटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया गया है? तो याद रखना आंध्र प्रदेश में अभी तटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया गया है। अब बात हो रही है आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आप जान लो। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती हो गई है। पहले आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद थी, अब लेकिन अमरावती हो गई है। वर्तमान के जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं वो है वाई एस जगन मोहन रेड्डी। वर्तमान राज्यपाल है श्री विश्वभूषण हरिचंदन। स्थापना जो हुई थी आंध्र प्रदेश की 1 नवंबर 1956। राजकीय भाषा यहाँ तेलुगु बोली जाती है। प्रथम मुख्यमंत्री थे श्री नल, नीलम संजीव रेड्डी। सबसे बड़ा शहर है यहाँ का विशाखापट्टनम। अगर राष्ट्रीय उद्यान की बात की जाए तो राष्ट्रीय उद्यान या फिर वन्य जीव अभ्यारण्य की बात की जाए तो नागार्जुन सागर श्रीशैलम वन्य जीव अभ्यारण्य, श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान। प्रमुख झील की अगर बात की जाए तो कोलेरू झील, पुलेरू झील, पुलिकट झील एंड हुसैन सागर झील। अगर प्रमुख लोक नृत्य की मैं बात करूँ तो कुचिपुड़ी, मोहिनीअट्टम और कुम्मी यहाँ की प्रमुख लोक नृत्य हैं।
अगर आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं और ख़ासकर अगर आप आ, मेरे वीडियो को आ, इस स्टेट से देख रहे हो तो ये स्टेट के रिलेटेड काफ़ी कुछ जानना आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आप उस स्टेट से रिलेटेड किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट की। आ, अगर देखा जाए आंध्र प्रदेश में लोकसभा सीटें कितनी है तो 25, राज्यसभा सीटों की संख्या की बात की जाए तो 11, विधानसभा सीटें 176। अभी हाल हाल में ही आंध्र प्रदेश राज्य सरकार द्वारा फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई। याद रखना कि आंध्र प्रदेश स्टेट के द्वारा भी कौन-कौन सी योजना वहाँ पे चल रही है, तो फैमिली डॉक्टर योजना की शुरुआत की गई है। ठीक है, आंध्र प्रदेश के सीएम द्वारा भी हाल ही में ACB fourteen thousand four hundred app launch किया गया है। अब क्यों किया गया तो ये ऐप राज्य भर के सरकारी कार्यालयों में भ्रष्टाचार को रोकने के लिए ये लॉन्च किया गया है। ठीक है, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी द्वारा SALT supporting Andhra's learning transformation परियोजना की शुरुआत की गई, जिसका उद्देश्य राज्य भर में 50 लाख से अधिक छात्रों के लिए सीखने की गुणवत्ता में सुधार करना है। सो, ये क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट थे जो मैंने इस वीडियो में सेलेक्ट किए हैं, आ, सो आप इसे ध्यान रखिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस और विश्व छात्र दिवस कब मनाया गया? तो याद रखना कल ही 15 अक्टूबर के दिन अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस और विश्व छात्र दिवस मनाया गया। अब बात करते हैं कि हमने अक्टूबर महीने में अब तक कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे को सेलिब्रेट किया है। सबसे पहले हमने 1 अक्टूबर को मनाया शाकाहारी दिवस। ये शाकाहारी होने के लाभ के बारे में प्रचार प्रसार करने हेतु मनाया जाता है। 1 अक्टूबर को ही हमने मनाया इंटरनेशनल कॉफी डे, अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस और राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस। ठीक है, 2 अक्टूबर को फिर हमने मनाया गांधी जयंती, अहिंसा दिवस और लाल बहादुर शास्त्री जयंती। 3 अक्टूबर को मनाया जर्मन एकता दिवस, जर्मन एकीकरण की याद में मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस, विश्व पर्यावरण दिवस 2022 की जो थीम है वो है mind the gap, leave no one and place behind. इस थीम को याद रखना। 4 अक्टूबर को मनाया गया विश्व पशु कल्याण दिवस, थीम जो 2022 की है ए शेयर्ड प्लैनेट। 5 अक्टूबर को मनाया गया विश्व शिक्षक दिवस और राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस। 6 अक्टूबर को मनाया गया जर्मन अमेरिकन दिवस। क्यों मनाया जाता है? तो जर्मन संस्कृति और विरासत के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। ठीक है, 7 अक्टूबर को मनाया गया विश्व कपास दिवस। थीम 2022 की है कपास के लिए एक बेहतर भविष्य की बुनाई। और साथ ही साथ 7 अक्टूबर को विश्व मुस्कान दिवस मनाया गया। ठीक है, 8 अक्टूबर को मनाया गया भारतीय वायुसेना दिवस और विश्व प्रवासी पक्षी दिवस।
भारतीय वायुसेना की दिवस की जो स्थापना हुई थी भारतीय वायुसेना की, वो 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी। आज़ादी से पहले हम वायुसेना को, भारतीय वायुसेना को R I A F, Royal Indian Air Force के नाम से जानते थे, लेकिन बाद में इसे बदलकर इंडियन एयरफोर्स कर दिया गया था। 8 अक्टूबर को नब्बेवां स्थापना दिवस मनाया भारतीय वायुसेना ने। भारतीय वायुसेना दुनिया की चौथी सबसे बड़ी और दुनिया की तीसरी सबसे मजबूत वायुसेना है, इसे याद रखिएगा आप। 9 अक्टूबर को मनाया गया विश्व डाक दिवस, 9 अक्टूबर को मनाया गया। हमारे दैनिक जीवन में डाक के महत्व को दर्शाने के लिए 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया जाता है। 10 अक्टूबर को मनाया गया विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस। उद्देश्य क्या है? विश्व में स्वास्थ्य के बारे में जागरूकता बढ़ाना है, ठीक है। इसकी शुरुआत 1992 में हुई थी, World Federation for Mental Health के पहल पर शुरू हुई थी और थीम 2022 की है मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण को वैश्विक प्राथमिकता बनाएं, ठीक है। 11 अक्टूबर को 11 अक्टूबर को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। उद्देश्य विश्व भर में बालिकाओं की आवाज़ को सशक्त करने और उन्हें आगे बढ़ाने के लिए जागरूक करना इसका उद्देश्य है। 12 अक्टूबर को मनाया गया विश्व गाठिया दिवस। उद्देश्य क्या है? तो समाज में इस बीमारी को लेकर जागरूकता फैलाना है और थीम 2022 की है यह आपके हाथ में है, कार्रवाई करें, ठीक है। 13 अक्टूबर को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस। क्यों मनाया जाता है? तो ये दिन जोखिम जागरूकता और आपदा में कमी की वैश्विक संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। और 14 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस मनाया गया। इन और अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस के साथ साथ ही 14 अक्टूबर को इंटरनेशनल ई वेस्ट डे मनाया गया और स्लोगन 2022 की है recycle it all no matter how small, ठीक है। और 15 अक्टूबर यानी कल मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस, international day for rural women, and साथ ही साथ मनाया गया विश्व छात्र दिवस। याद रखना विश्व छात्र दिवस एपीजे अब्दुल कलाम का जन्म अक्टूबर आ, मतलब जन्म जो हुआ था 15 अक्टूबर 1931 को हुआ था और हर साल उनकी जयंती को विश्व छात्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। और जो इस वर्ष की थीम है विश्व छात्र दिवस की 2022 की, वो है the transformation of education begins with teacher. याद रखना क्यों मनाया जाता है विश्व छात्र दिवस, तो याद रखना आप छात्रों को शिक्षा की तरफ आगे बढ़ाना और विश्व स्तर तक ले जाना इसका एकमात्र उद्देश्य है। शुरुआत 2010 में हुई थी, क्योंकि एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है और बात हो ही रही है एपीजे अब्दुल कलाम की, तो उससे रिलेटेड, उनसे रिलेटेड आप कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लो। आप जैसा जानते हो आ, कि एपीजे अब्दुल कलाम सर को हम मिसाइल मैन के नाम से भी जानते हैं। 2002 में इन्होंने राष्ट्रपति चुनाव के बाद पीपल्स प्रेसिडेंट इन्हें कहा गया। भारत के ये ग्यारहवें राष्ट्रपति बने थे, याद रखना ग्यारहवें, ग्यारहवें राष्ट्रपति बने थे। हालांकि 2007 में 7 तक उनका कार्यकाल चला था, लेकिन 2012 में फिर से उन्हें राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव, चुनाव लड़ने का जो मौका मिला था, मिला तो था, बट उन्होंने साफ इनकार कर दिया था और शिक्षा और समाज की सेवा में उन्होंने अपना योगदान दिया, ठीक है।
सो इतनी चीज़ें आप इस क्वेश्चन से रिलेटेड याद रखना। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गृह मंत्री अमित शाह द्वारा कहाँ पुलिस अधीक्षक सम्मेलन का उद्घाटन किया गया? तो याद रखना असम में अभी हाल ही में पुलिस अधीक्षक सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है। अच्छा, बात हो रही है असम की, तो असम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रख लो। असम की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1947। असम राजधानी है दिसपुर। राज्य की जो भाषा यहाँ बोली जाती है वो असमिया और बंगाली बोली जाती है। वर्तमान मुख्यमंत्री जो है श्री हेमंत विश्व शर्मा हैं। वर्तमान राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। प्रमुख लोक नृत्य की बात की जाए तो गोपाल खेल, गोपाल बिहू, बिछुआ, लीला, नट पूजा, ये यहाँ की प्रमुख लोक नृत्य है। प्रमुख नदियों की बात की जाए तो ब्रह्मपुत्र, बराक, सोनई, ये यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं। असम की सीमाएं कौन-कौन से स्टेट से लगती है? तो याद रखना अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल से लगती है। अगर यहाँ के जीआई टैग की बात की जाए तो किन-किन चीज़ों को मिल चुका है? तो काजी नींबू, बॉक्सल चावल, तेजपुर लीची और जुरामी शराब, यहाँ पे इन सब चीज़ों को जीआई टैग मिल चुका है। राष्ट्रीय उद्यान या फिर वन्य जीव अभ्यारण्य की बात की जाए तो मानस राष्ट्रीय उद्यान जो टाइगर रिजर्व है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, नामेरी राष्ट्रीय उद्यान और औरंग राष्ट्रीय उद्यान, ये सारे जो राष्ट्रीय उद्यान है फोर टाइगर रिजर्व है। ठीक है, अब बात करते हैं कि कौन-कौन सी करंट योजनाएं अभी असम में चल रही हैं। तो अभी हाल ही में याद रखना असम के मुख्यमंत्री द्वारा मिशन भूमिपुत्र का अनावरण किया गया। इस मिशन के तहत छात्रों को डिजिटल जाति प्रमाण पत्र सरल और डिजिटल तरीके से जारी किए जाएंगे। ठीक है, ऑयल इंडिया लिमिटेड ने असम के जोरहाट में हाल ही में भारत का पहला वाणिज्यिक ग्रेड ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन संयंत्र चालू किया है। असम के डिब्रूगढ़ में 11 से 12 अप्रैल 2022 का जलमार्ग सम्मेलन 2022 का आयोजन किया गया था। और अभी हाल ही में असम के दीमा हसाओ जिले में महापाषाण काल के पत्थर के कुछ घड़े मिले हैं। तो इससे रिलेटेड इतनी चीजें आप याद रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का शुभारंभ किस शहर में किया जाएगा? तो याद रखना मैसूर में किया जाएगा। 13 अक्टूबर 2022 को पीएम मोदी द्वारा देश की चौथी वंदे भारत ट्रेन का शुभारंभ जो है वो दिल्ली से हिमाचल प्रदेश के ऊना तक कर दिया गया है। अब बात करते हैं कौन-कौन सी वंदे भारत ट्रेन अभी हमारे इंडिया में चल रही है और कहाँ से कहाँ तक चल रही है। देखो, पहली Vande Bharat express train new Delhi से वाराणसी, वाराणसी चलती है। दूसरी Vande Bharat express train new Delhi से कटरा चलती है। तीसरी जो है अहमदाबाद से मुंबई सेंट्रल को जाती है। और चौथी जिसका इनॉग्रेशन अभी हाल ही में 13 अक्टूबर 2022 को पीएम मोदी द्वारा किया गया है, वो दिल्ली से मध्य प्रदेश के ऊना तक चलती है। ठीक है, और पांचवी वंदे भारत याद रखना वो मैसूर में चलाई जा रही है, जाएगी। ठीक है, इससे रिलेटेड इतनी चीज़ें आप याद रखिएगा, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस क्रिकेटर द्वारा सी एस के एकेडमी का उद्घाटन किया गया है? तो याद रखिएगा एम एस धोनी द्वारा किया गया। महेंद्र सिंह धोनी सर ने तमिलनाडु के होसूर में सुपर किंग्स एकेडमी शुरू किया है। इसका उद्देश्य यही है कि आने वाले भविष्य में युवा प्रतिभाओं को बेहतर ट्रेनिंग दिया जाना है, ठीक है। याद रखिएगा इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्ब्स इंडिया द्वारा जारी की गई 100 अमीरों की सूची में कौन से भारतीय अरबपति पहले स्थान पे हैं? तो याद रखना अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी जो है पहले स्थान पे हैं, ठीक है। देखो अब बात हो रही है फोर्ब्स इंडिया की एक सौ अमीरों की सूची की लिस्ट की, तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आप याद रखना। देखो कोविड नाइन्टीन के बाद भारत ब्रिटेन को पछाड़कर दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है, ठीक है। ये जो लिस्ट जारी की गई 100 अरबपतियों की, तो उसमें पहले पोजीशन पे है अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी, सेकंड पोजीशन पे है रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी, थर्ड पोजीशन पे है डी मार्ट के founder Radha Krishna Radha Kishan Damani, fourth position पे है Cyrus Poonawalla, Serum Institute of India के ये मालिक हैं, ठीक है। और याद रखना देश के 100 सबसे अमीर लोगों की लिस्ट में 9 नए चेहरे और शामिल हुए हैं, जिसमें से कुछ चेहरों के बारे में मैं आपको बता देता हूं। नायका ब्रांड की फाल्गुनी नायर हैं, वस्त्र निर्माता रवि मोदी हैं और जूते बनाने वाली कंपनी मेट्रो ब्रांड के फाउंडर रफीक मलिक हैं। ये भी हाल ही में इस लिस्ट में शामिल हुए हैं, ठीक है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, आदर्श सुइका, आदर्श सुइका को अक्टूबर 2022 में किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो याद रखना कुवैत में आदर्श सुइका को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, हाल ही में जारी और असमानता को कम करने के इंडेक्स में भारत किस स्थान पर रहा? तो याद रखना 123वें स्थान पर रहा है, असमानता के मामले में 123वें स्थान पर रहा है। बात करेंगे नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत दुनिया, भारत द्वारा दुनिया की सबसे बड़ी रक्षा प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो का आयोजन कब और कहां किया गया है? तो याद रखना ये अभी हाल ही में गुजरात में किया गया है। तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आप जान लो। देखो गुजरात के गांधी धाम में रक्षा प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो का आयोजन किया गया है। ये आयोजन जो है 18 अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक रक्षा प्रदर्शनी ये जो है चलेगी और 20 अक्टूबर को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा रक्षा के लिए निवेश का उद्घाटन किया जाएगा। तो इससे रिलेटेड इतनी चीज़ें आप याद रखना। अब बात करते हैं हम आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, किस राज्य को हाल ही में फिल्म फ्रेंडली स्टेट पुरस्कार दिया गया? सेकंड क्वेश्चन है, उत-, आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 किस राज्य को दिया गया है?
ये दोनों क्वेश्चन हाल फिलहाल के ही हैं। ऑलरेडी मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में इसको डिस्कस कर रखा है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो को जाकर चेकआउट कीजिए। सो आपको उस, उन सारे वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। सो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो के बारे में अपनी राय ऑनेस्टली हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। वीडियो अगर अच्छी लगी हो, अगर ना भी अच्छी लगी हो तो उसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो आज की इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो थोड़ी लाइक, थोड़ा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सो मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।